तो BCCI को फाइनली चार पाँच महीने बाद अपना मुख्य चयनकर्ता यानी कि CHIEF SELECTOR मिल गया है Ajit Agarkar, former India allrounder कहें, तेज गेंदबाज कहें, लेकिन उनका योगदान भारतीय क्रिकेट में काफी महत्वपूर्ण रहा है। वो अब मुख्य चयनकर्ता होंगे और BCCI ने कुछ चीजें बदली भी हैं उनके लिए। जो पे स्केल था उसको बढ़ाया है एक करोड़ रुपए से, ऐसी बातें की जा रही है, लेकिन कितना किया गया है ये अभी भी साफ नहीं है। लेकिन AJIT AGARKAR ने आखिर क्या कुछ किया है? AJIT AGARKAR की अगर हम बात करें तो उन्होंने 26 टेस्ट, एक सौ इक्यानवे वनडे मैचेस, चार टी ट्वेंटी भारत के लिए खेले हैं और इसमें तीन सौ उनचास विकेट उन्होंने हासिल किए हैं। लेकिन जो वनडे मैचेस खेले हैं उसमें दो सौ अट्ठासी विकेट लिए हैं और सिर्फ और सिर्फ अनिल कुंबले और जवगल श्रीनाथ से पीछे नंबर तीन पर हाईएस्ट ओडीआई विकेट के टेकर्स में भारत के लिए वो शुमार हैं। लेकिन अब जो चुनौती है वो थोड़ी सी अलग होगी AJIT AGARKAR के लिए, क्योंकि उनके सामने पाँच बड़े फैसले इंतजार कर रहे हैं और ये नजर बनी रहेगी सब लोगों की कि आखिर जब बड़ा प्लेयर आता है, बड़ा नाम आता है, तो क्या उससे बड़े बदलाव भी आते हैं। नंबर एक कि क्या उन पर नजर रहेगी और कौन सा वो बड़ा डिसीजन है जो पेंडिंग है, वो है हार्दिक पांड्या की टी ट्वेंटी परमानेंट कप्तानी, यानी क्या उन्हें वो टी ट्वेंटी में परमानेंट कप्तान नियुक्त करेंगे। और साथ ही साथ में वनडे मैचेस का क्या, क्योंकि 2024 जो विश्व कप है उसको देखते हुए बदलाव तो एक साल से तैयारी की जा रही है, हार्दिक पांड्या को वो जिम्मेदारी सौंपी गई है, लेकिन यह भी कहा जाता है कि यह सिर्फ वनडे विश्व कप तक अरेंजमेंट है, इसके बाद फिर रोहित शर्मा जैसे खिलाड़ी, केएल राहुल जैसे खिलाड़ी, विराट कोहली जैसे खिलाड़ी, ये जितने भी सीनियर खिलाड़ी है वो वापस आएँगे जो वेस्ट इंडीज में World Cup होना है टी ट्वेंटी का। तो ये जो सारी कहानी है उसको AJIT AGARKAR कैसे मुकाम तक पहुंचाएँगे? क्या हार्दिक पांड्या नए व्हाइट बॉल परमानेंट कप्तान नियुक्त होंगे? फिलहाल के लिए टी ट्वेंटी के तो परमानेंट कप्तान बने। नंबर दो जो है वो है फेजिंग आउट ऑफ सीनियर्स, यानी कि जो सीनियर खिलाड़ी हैं क्या AGARKAR ये फैसला लेंगे कि धीरे-धीरे अब उनका विकल्प तैयार करना शुरू कर दिया जाए, यानी विराट कोहली का विकल्प, शुभमन गिल, रोहित शर्मा का विकल्प ऊपर यशस्वी जायसवाल, या फिर आप देखें जो दूसरे खिलाड़ी हैं ऋतुराज गायकवाड़, सूर्य कुमार यादव, इन तरीके के जो युवा खिलाड़ी हैं, श्रेयस अय्यर मिडल ऑर्डर में, और फिर ऋषभ पंत हैं और बाकी जो खिलाड़ी हैं ईशान किशन हुए, के एस भरत हुए, इनको क्या एक मिक्स में रखते हुए एक आगे की जो जनरेशन है क्रिकेट की, वो जो बेटन है वो सौंपना जिसे कहते हैं कि सीनियर खिलाड़ियों द्वारा जूनियर खिलाड़ियों को वो सौंपा जाएगा, ये एक दूसरा बड़ा फैसला उन्हें लेना होगा और ये हर फॉर्मेट में करना होगा, ना सिर्फ टी ट्वेंटी में। नंबर तीन जो है वो क्या AGARKAR ये फैसला लेंगे कि जो युवा खिलाड़ी है उन्हें अब सीधा टीम में, स्क्वाड में शामिल कर लिया जाए। उनका समय अब आ गया है। यानी कि अभी हमने देखा यशस्वी जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़, मुकेश कुमार, नवदीप सैनी, इनको मौका मिल रहा है। लेकिन अभी भी बहुत से नाम हैं जो बाहर बैठे हुए हैं। यानी अगर हम अभिमन्यु ईश्वरन की बात करें, सरफराज खान की बात करें, ध्रुव जुरैल की बात करें, साई सुदर्शन की बात करें, ऐसे बहुत से नाम हैं जो बाहर बैठे हैं जो लगातार निरंतर अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। सरफराज खान को तो कहीं ना कहीं एक हर किसी के मन में मलाल है कि 80 से के करीब औसत बनाने से रन बनाने वाला खिलाड़ी अभी भी team india में जगह नहीं बना पाया है और 70 के करीब उनकी स्ट्राइक रेट है फर्स्ट क्लास मैचेस में, यानी जो टेस्ट फॉर्मेट चार दिवसीय जो मैचेस खेले जाते हैं उसके बावजूद उन्हें जगह नहीं मिल पा रही है। तो ये भी एक सवाल, एक नजर AJIT AGARKAR पर बतौर मुख्य चयनकर्ता बनी रहेगी। नंबर चार जो है, इंजरी मैनेजमेंट कैसे करते हैं AJIT AGARKAR, क्योंकि जब chetan sharma की जो कमेटी थी आ, उनके समय काल में जब बहुत से खिलाड़ी तेज गेंदबाज खासतौर पर इंजर्ड हुए तो ये सवाल उन पर भी उठा कि रश इन किया गया इन खिलाड़ियों को। हालांकि ये फिर जो गेंद है एक से दूसरे पाले में जाती रही कि एनसीए जिम्मेदार है या फिर चयनकर्ता जिम्मेदार है या फिजियो जिम्मेदार है, ये तो फिर ऐसे चलता रहेगा म्यूजिकल चेयर्स। लेकिन आ, क्या AJIT AGARKAR ये इंश्योर करेंगे कि अब जो ये खिलाड़ी हैं, चाहे वो जसप्रीत बुमराह हो, केएल राहुल हो, श्रेयस अय्यर हो, ऋषभ पंत हो, ये पहले डोमेस्टिक मैच में अपनी फिटनेस साबित करें, उसके बाद जगह मिलेगी। जो बात अनिल कुंबले अपने कोचिंग काल के दौरान किया करते थे, क्या ऐसा AJIT AGARKAR कर पाएंगे, इस पर नजर रहने वाली है। और पांचवां जो सबसे बड़ा फैसला होगा वो है 2023 World Cup मेरे दोस्त, और उससे जुड़ा फैसला क्या है? फैसला बड़ा सीधा सा है कि नाम बड़े दर्शन छोटे नहीं चाहिए, अब काम बड़े, दर्शन चाहे जैसे हों, काम बड़े होने चाहिए। यानी इन फॉर्म जो बल्लेबाज हैं उन्हें टीम में घुसाइए, इन फॉर्म जो खिलाड़ी है उसे शामिल कीजिए, जो रन बना रहा है, चाहे वो यशस्वी जायसवाल है, ऋतुराज गायकवाड़ है, साई सुदर्शन है, सरफराज अगर खान वो भी रन बना रहे हैं, उन्हें ध्रुव जुरैल है, जो भी रन बना रहा है उसे आप टीम में शामिल कीजिए। नाम पे मत जाइए कि किसने क्या किया था दो साल पहले, तीन साल पहले, नहीं, जो अच्छा खेल रहा है उस पर जाइए। अभी फिटनेस की बात करें तो विराट कोहली की फिटनेस ऐसा कहती है कि वो अभी बहुत साल खेलेंगे, लेकिन क्या प्रदर्शन उनका वो कहता है ये देखना होगा। क्या रोहित शर्मा पर कोई सवाल उठा सकता है, वो सबसे बड़े खिलाड़ी है, क्या उनकी फिटनेस उस काबिल है? ये सारे जो सवाल हैं ये AJIT AGARKAR को पूछने होंगे। लेकिन AJIT AGARKAR की जो पैनल है वो रिपोर्ट करता है BCCI सचिव को। क्या BCCI, BCCI सचिव इन सभी फैसलों के लिए तैयार हैं? ये आने वाला समय बताएगा, लेकिन अपनी राय आप जरूर दें हमारे कमेंट सेक्शन में। आप देख रहे हैं SportsChat। नमस्कार।